Hello students, next हम डिस्कस करेंगे एग्जांपल नंबर 10। देखो क्या कह रहा है, सेम लास्ट वन की तरह ये टेबल आपको सामने गिवन है, उससे आपको टेबल से क्वेश्चन सॉल्व करना है। Coloured balls are distributed in 4 boxes, box 1, box 2, box 3, box 4। Box 1 की बात करूं तो यहाँ ब्लैक 3 है, व्हाइट 4 है, रेड 5 है, ब्लू 6 है, इस तरीके से बॉल्स दे रखी। एक बॉक्स सेलेक्ट करा आपने एंड बॉल इज ड्रॉन, उसमें से एक बॉल निकाली। If the colour of the ball is black, what is the probability that the ball drawn from the box 3। तो सबसे पहले 3 जो बॉक्सेस हैं उन बॉक्स को चूज करने की PROBABILITY लेट कर सकते हैं हम। मैं यहाँ पर देखो लेट क्या कर रहा हूँ cases, let E one, E one क्या है, box 1 is chosen, E two box 2 is chosen, E three box four, sorry box 3 is chosen and E four box 4 is chosen. पहले तो बताओ ये वाली चीज समझ में आ गई क्या? ठीक है, क्लियर। अब आगे सुनो, आपको ब्लैक बॉल चूज करनी है, तो ए मैं क्या मान रहा हूं यहाँ पर, ब्लैक बॉल इज चूजन है ना, black ball is drawn, black ball is drawn, ये मेरा केस बना। ठीक है, यहां तक भी समझ में आ गया। अब मैं क्या कह रहा हूं, फर्स्ट केस से निकालता चार की PROBABILITY। अब आपको क्लियर दिख रहा है इस डायग्राम के थ्रू, जो आपका PROBABILITY ऑफ ई वन होगा वो कितना होगा भाई, चार बॉक्सेज है तो चारों के अंदर अगर कोई एक की PROBABILITY निकालने की बात की जाए तो वन बाय फोर होगा। PROBABILITY ऑफ ई टू ये भी वन बाय फोर होगा, PROBABILITY ऑफ ई थ्री ये भी वन बाय फोर होगा, PROBABILITY ऑफ ई फोर ये भी वन बाय फोर होगा। ये चीज समझ में आ गई क्या? पहले तो ये बताओ आप मुझे, चार केसेस के लिए one by four, one by four, one by four, one by four, ठीक है। नेक्स्ट सुनना, black ball drawn from E one, black ball drawn from E one, E one मतलब बॉक्स वन, बॉक्स वन में से केवल ब्लैक बॉल आने की PROBABILITY कितनी है, तो देखो ब्लैक बॉल कितनी है यहाँ पर 3 है, और टोटल बॉल कितनी है 3 और 4 7, 7 और 5 कितना हो गया आपके पास 12, 12 और 6 हो गया आपके पास 18। नेक्स्ट देखो probability black ball drawn from E two, E two समझ में आ रहा है ये, यहां देखो ब्लैक बॉल कितनी है 2 और अपॉन में क्या आएगा टोटल 2 2 4 5 6 7 8, यानी वन बाय फोर कह सकते हो या फिर टू बाई एट ही रख सकते हैं। फिर है from E three one upon two one three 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 six और वन सेवन, यहां पर four upon four three seven eight eight five thirteen. बताओ समझ में आया क्या, क्लियर है यहां पर? चलो अब मैं क्या कह रहा हूं उस पर ध्यान देना। मैं ये कह रहा हूं आपसे कि यहां पर आपको जो फाइंड करनी है वो बॉक्स 3 वाली कंडीशन फाइंड करनी है। क्या फाइंड करनी है? बॉक्स 3 वाली कंडीशन फाइंड करनी है। वो कैसे करेंगे देखो, ये कह रहा है एक बॉक्स आपने सेलेक्ट किया, उसमें से बॉल निकाली, if the colour of the ball is black, तो जो आपका गिवन कंडीशन हुआ वो ए हुआ, और वो बॉल जो निकल के आई है वो बॉक्स 3 में से होनी चाहिए। तो बॉक्स 3 क्या है आपके पास?
E three. अब इसको कैसे सॉल्व करते हैं पता है आपको? E three dot probability A given that E three upon में आ जाओ P E one dot P A given that E one plus probability of E two probability of A given that E two plus probability of E three probability of A given that E three plus P E four probability of A given that E four. यहां तक समझ में आया? अब देखो probability of E three कितनी है आपके पास, वो देखो वन बाय फोर है, सब में सेम है ना, तो ए बाई ई थ्री कितनी वन बाय सेवन, तो one by four one by seven, one by four one by seven. अब आ जाओ नीचे, probability of E one one by four और ए बाई ई वन कितना है आपके पास, ये रहा थ्री अपॉन एटीन, फिर one by four multiply one by four वापस से है ना, फिर one by seven four by thirteen. अब देखो ऊपर वन बाय फोर है, वन बाय सेवन है, नीचे वाली कंडीशन देखो, इसमें से वन बाय फोर कॉमन ले लूं, कितना बचेगा नीचे थ्री बाय एटीन, एटीन है ना, सिक्स कर लो आप इसको, है ना, वन बाय सिक्स लिख देता हूं मैं इसकी जगह, एक minute, one by six plus फिर ये one by six four common ले लिया, वन बाय फोर बचा, फिर वन बाय सेवन बचा और फिर फोर बाय थर्टीन बच गया आपके पास। ये वन बाय फोर से one by four cancel out हो गया, ऊपर वन बाय सेवन है। अब नीचे वाली वैल्यूज का लेते हैं अपन एलसीएम, तो देखो सिक्स फोर सेवन और थर्टीन, टू थ्री ज़ा टू टू ज़ा सेवन थर्टीन, फिर थ्री वन ज़ा, फिर टू वन ज़ा, और इसको अपन मल्टीप्लाई करके मैं एलसीएम फाइंड कर लेता हूँ इसका। एक सेकेंड, एक सेकेंड, कितना आ गया देखो, टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, तो ये आपके पास हो गया है ट्वेल्व मल्टीप्लाई थर्टीन से ninety one, thirteen multiply seven, ये आपके पास इनका एलसीएम लोगे तो ये आपके पास नाइन फोर्टी सेवन आ जाएगा। कितना आ जाएगा आपके पास एलसीएम इनका, एक सेकंड, नाइन फोर्टी सेवन नहीं आ रहा है, एलसीएम आ गया है वन जीरो नाइन टू, ये आ रहा है आपके पास, है ना। अब आप वैल्यूज से कट करना शुरू करो इनको, तो देखो सिक्स से कट करेंगे तो टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स से सिक्स ये वाला कैंसिल आउट होगा तो टू बचेगा, तो नाइन वन, सेवन थ्री ज़ा टू वन, नाइन्टी वन, टू से मल्टीप्लाई किया इसको तो टू वन ज़ा टू नाइन ज़ा एटीन, वन एटी टू प्लस फोर से किया तो ये दोनों कट गए, थ्री से करना है, थ्री वन ज़ा थ्री नाइन ज़ा टू सेवेंटी थ्री, आप अपने हिसाब से एलसीएम ले लेना जैसे भी लेते हो। सेवन के लिए कट किया तो सेवन कट गया यहाँ पर, तो कितना बच गया ये थर्टीन मल्टीप्लाई टू टू ज़ा फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, वन फिफ्टी सिक्स होगा।
प्लस फिर फोर से कट करें, थर्टीन चला गया, टू टू ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, और ट्वेल्व को मल्टीप्लाई कर दिया मैंने यहाँ पर, थर्टीन चला गया ना सेवन से, हाँ ये तो हो जाएगा एट्टी फोर। अब कितनी वैल्यू बन गई आपके पास देखो, one eight two plus two seventy three plus one fifty six plus eighty four, six ninety five, one zero nine two. Clear है यहाँ तक? अब ये जो वैल्यू है आपके पास, इसको मैं यहाँ पर नेक्स्ट स्लाइड पर ले रहा हूँ। देखो कैलकुलेशन जितनी आप सेल्फ करोगे ना उतनी आपकी प्रैक्टिस अच्छी होगी। Got it? तो one by seven multiply one zero nine two upon six ninety five. अब आप इसको सिंप्लीफाई कर लो, कट कर लो, आपके पास आंसर आ जाएगा वन फिफ्टी सिक्स अपॉन के अंदर नाइन फोर्टी सेवन। ऐसे ब्रेक कर सकते हो, ये वन नाइन टू है, वन जीरो नाइन टू, ये thirteen multiply seven multiply twelve करके होता है, सेवन से सेवन कट जाएगा, फिर उससे उसको डिवाइड कर देना, ये वैल्यू आ जाएगी, ये फाइनल आंसर आ जाएगा आपके पास। ठीक है, इससे रिलेटेड कोई भी डाउट लगे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल इलेवन पर।